नमस्कार मैं हूँ श्वेता जाओ और आप देख रहे हैं आज तक वक्त हो गया है खबरे नॉन स्टॉप का लेकिन उससे पहले आपको बता दे इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है मेहुल चॉक्षी से जुरूई मेहुल की बेल की अर्जी खारिश हो गई है मेहुल को पुलिस सुरक्षा में अस्पताल भेजा गया है मेहुल ने कोट में दलील दी कि वो डॉमिनिका में सुरक्षित नहीं है एंटिगा वापस जाने के लिए कोई भी कीमत वो देने को तयार है इस बीच डॉमिनिका के हाई क कोच ने भारत के भगोड़े कारुबारी मेहुल चौकसी पर आज फिर से सुनवाई होगी आपको बता दे कि कल की सुनवाई में जॉमनिका के हाई कोट ने उसे मजिस्ट्रेट कोट के सामने पेश होने का भी आदेश दिया है तो फिलाल जो तस्वीर निकल कर आ रही है उसमें ऐसा लग रहा है कि मेहुल चौकसी के मुश्किले जो है वो बढ़ती जा रही है क्योंकि जॉमनिका जो अभी तक संकेत है वो दे चुका है कि वो भारत भेजने के लिए मेहुल चौकसी को तयार है ऐसे में पुलिस की कसली नहीं उसका इलाज भी चल रहा है इलाज अस्पताल में क्योंकि उसका कहना है कि उसके साथ बुरा बरताब हुआ उसकी मार्टीट भी उसके साथ हुई है उसके वकील भी यहाँ पर यही कह रहा है लेकिर जबीच पुलिस सुरक्षा में है मेहुल और मेहुल के प्रत्यरपन पर आज फैसला बहुत संभव आ जाएगा अब देखना होगा कि क्या फैसला आता है आपको हम बता दे कि एंटिका की नागरिकता ले चुका था मेहुल चौकसी और उसके बाद वो डॉमेनिका भागा था हाले कि परिवार वाले ये कह रहे हैं कि साजिश के तेहत मेहुल को फसाया गया है दरसल वो एंटिका का नागरिक है और उसे एंटिका ही भेजना चाहिए खुद मेहुल चौकसी भी यही कह रहा है कि वो कोई भी कीमत देने को तयार है एंटिका जाने के लिए लेकिन डॉमेनिका में फिलाल पेशी चल रही है और यहाँ पर पूरे मामले के सुनवाई चल रही है और डॉमेनिका की कोट तैयार है मेहुल को भारत भेचने के लिए भारत के तरफ से भी पूरी तरह से खेरा बंदी कर दी गई है और आई अब देखते हैं Nonstop 100